नमस्कार, ANUNIVERSE STUDY में आपका स्वागत है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें HARYANA से टॉपिक के रिलेटेड तो आपको उसकी जो नोटिफिकेशन है वो मिलती रहे आपकी ईमेल आईडी पे। और आज हम टॉपिक आपके लिए लेके आए हैं वो HARYANA के इतिहास और प्रशासनिक व्यवस्था से संबंधित है। और ये इस वीडियो की, इस टॉपिक की पहली सीरीज़ है जो हमने स्टार्ट की है। ये इसका भाग नंबर वन है। और जनरली ये जो क्वेश्चंस हम आपके साथ डिस्कस करेंगे ये HARYANA में जो एग्ज़ाम होते हैं, HSSC का एग्ज़ाम है, सब इंस्पेक्टर्स के एग्ज़ाम हैं, हमारे पास नर्सिंग के एग्ज़ाम हैं, पटवारी के एग्ज़ाम हैं, क्लर्क के एग्ज़ाम हैं, तो जितने भी हमारे पास एग्ज़ाम होते हैं उनके अंदर जो HARYANA से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं हम उनको डिस्कस करेंगे। और ये आपके का, आपके लिए कंपटीशन एग्ज़ाम के लिए काफ़ी बेनिफिशियल भी रहेगा। तो सबसे पहले अगर हम स्टार्ट करें HARYANA के इतिहास और प्रशासनिक व्यवस्था से संबंधित भाग एक, इसका जो भाग टू है वो जल्दी हम लेकर आएंगे, लेकिन मैं आपसे फिर कर रहा हूँ आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके सब्सक्रिप्शन से हमें मोटिवेशन और एनकरेजमेंट मिलेगी जिससे कि हम नई वीडियोस को अच्छे से तैयार कर पाएंगे। तो मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन, प्राचीन काल में HARYANA राज्य अन्य किस नाम से जाना जाता था? तो इस टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा और उसके कोई चार ऑप्शन आपको मिलेंगे। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है ब्रह्मवर्त प्रदेश, दूसरा ऑप्शन है ब्रह्म ऋषि प्रदेश, और तीसरा ऑप्शन हमारे पास ब्रह्म की उत्तरवेदी, और चौथा ऑप्शन है कि सभी से। कि इस ऑप्शन का मतलब है कि ये तीनों ऑप्शन इससे में सम्मिलित हैं कि हम तीनों का भी इसमें प्रयोग कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चंस को मैं रिपीट कर रहा हूँ, प्राचीन काल में HARYANA राज्य अन्य किस नाम से जाना जाता था? तो इसका जो सही आंसर है वो है सभी से, कि आप इन तीनों नामों से HARYANA को जानते थे। तो इसका जो सही उत्तर है वो है डी। उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है, किस भरतवंशी शासक ने HARYANA प्रदेश से अपना विजय अभियान शुरू किया था? तो इसमें क्या है कि कोई चार भरतवंशी शासक के नाम आपको दिए जाएंगे और उनमें जो सही आंसर है उसमें उसको आपने टिक करना है। तो मैं आपको जो चार ऑप्शन गिवन है वो सबसे पहले है भीष्म, दूसरा है अर्जुन, तीसरा ऑप्शन आपके पास सुदास, और फोर्थ आंसर आपके पास है भरत। कि इन चार भरतवंशी शासकों में से कोई एक ऐसा शासक है जिसने HARYANA प्रदेश से अपना विजय अभियान शुरू किया था। तो उसका जो सही उत्तर है वो है सुदास। सो सी इसका सही आंसर है।
उसके बाद जो तीसरा क्वेश्चन हमारे पास है, महाभारत का प्रसिद्ध युद्ध प्रदेश में किस स्थान पर लड़ा गया? कि जो महाभारत का जो युद्ध हुआ था वो HARYANA में किस जगह पे लड़ा गया था? तो उसके जो ऑप्शन आपके पास हैं, सबसे पहला ऑप्शन है झज्जर, दूसरा ऑप्शन आपके पास है बल्लभगढ़, तीसरा ऑप्शन है सोनीपत और चौथा आंसर ऑप्शन आपके पास कुरुक्षेत्र। तो इन सब में जो हमें जो ठीक लगेगा, जो राइट ऑप्शन है उस पर हम टिक करेंगे। महाभारत का प्रसिद्ध युद्ध प्रदेश में किस स्थान पर लड़ा गया? तो इसका जो राइट जो उत्तर है वो है कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र में ही महाभारत की जो लड़ाई है वो हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, मुगल काल में इस प्रदेश में जनपदों का स्थान किसने लिया था? कोई चार ऑप्शन आपके पास होंगे। पहला पंचायत ने, दूसरा खापों ने, तीसरा गणसंघ ने और चौथा गण व्यवस्था ने। तो इसका जो सही उत्तर है वो है बी, खापों ने प्रदेश में जनपदों का स्थान लिया था। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन हमारे पास है, बौद्ध काल के किन महाजनपदों में आधुनिक HARYANA के भाग शामिल थे? कि ऐसे कौन से <clears throat> हमारे पास बौद्ध काल के जो महाजनपद में जो आधुनिक HARYANA भाग शामिल थे वो हमें बताना है। इसके जो ऑप्शन है कुरु और पांचाल, दूसरा कौशल एंड वज्जी, और तीसरा है सुरसेन और अवंती, और चौथा है असक और वत्स। तो जो बौद्ध काल के किन महाजन पदों में हरि आधुनिक HARYANA के भाग शामिल थे, इन चार ऑप्शन से हमें उसको सिलेक्ट करना है। और इसका जो सही उत्तर है वो है कुरु और पांचाल। अगला जो क्वेश्चन हमारे पास है, प्रदेश का कौन सा स्थान अग्रगण की राजधानी था? प्रदेश का कौन सा स्थान अग्रगण की राजधानी था? ऑप्शन है रेवाड़ी, सिरसा, अग्रोहा, हांसी। तो इनमें से कोई एक सही ऑप्शन है जिसको हमें सेलेक्ट करना है। तो इसका सही ऑप्शन हमारे पास है वो है अग्रोहा। अग्रोहा ही अग्रहणगण की राजधानी था। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, महमूद गजनवी ने थानेश्वर पर कब आक्रमण किया था? हमारे पास ऑप्शन है एक हज़ार तेरह ईस्वी में, एक हज़ार चौदह ईस्वी में, एक हज़ार सोलह ईस्वी में, एक हज़ार सत्रह ईस्वी में। तो इसका जो सही उत्तर है मोहम्मद गजनवी गजनवी ने एक हज़ार चौदह में थानेश्वर पर आक्रमण किया था 1014 में। अगला क्वेश्चन हमारे पास, प्रदेश का थानेश्वर नामक नगर किस रा, प्रसिद्ध राजा की राजधानी था? प्रदेश का थानेश्वर नामक नगर किस प्रदेश प्रसिद्ध राजा की राजधानी था? ऑप्शन है अशोक, कनिष्क, हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। तो सही उत्तर है हमारे पास वो है हर्षवर्धन। तो वो दोस्तों आज हमने डिस्कस किया हरियाणा और प्रशासनिक व्यवस्था पर आधारित ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस का भाग वन। इसका जो भाग टू है वो जल्दी हम इसको लेकर आएंगे। और आपसे मेरा जो रिक्वेस्ट है, ANUNIVERSE STUDY को सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कीजिए, आप इसको शेयर कीजिए फेसबुक पे, ट्विटर पे, आप सोशल साइट्स पे, व्हाट्सएप पे आप इसको शेयर कर सकते हैं। और अगर आपकी कोई क्वेरीज है आप पूछ सकते हैं, और आपके अगर कोई सुझाव है आप इसको लिखकर हम तक भेज सकते हैं। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। धन्यवाद। Thanks for watching. Have a nice day.